सब तो गाईज आई पील 2422 में आज हमें मुकाबला देखने को मिला था रोयल चलेंजर स्पेंगलोर और चेने सुपर किंग्स के बीच में और बहुत ही इंपोर्टेंट की मुकाबला था जिसमें फाइनली आरसीबी की टीम ने चेने सुपर किंग्स की टीम को हरा कर अपनी लगाता अब तीन मैचु से चली आरी हार की स्ट्रीक को तोड़ दिया इसके साथ ही CSK के टीम की प्लेओफ का सफर भी अब आल्मोस्ट खतम हो चुका है पॉइंट स्टेबल किस तरीके से अब हमें नजर आ रही है इसके साथ ही आज होने वाले डेली कैपिटल्स और समराइजर सेदराबाद के 20 मुकाबले के बाद पॉइंट स्टेबल किस तरीके से बदलेगी यही सब आते हैं आज इस वीडियो में मैं आपको पूरी डीटेल में बताऊंगा लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारी चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाईए जिससे हमारी वीडियो उसके अपडेट आप सबसे पहले पहुंच सके तो गाइस बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आप आज खेले गए CES के और RCB के 20 मुकाबले के बाद पॉइंट स्टेबल में सबसे नीचे यानि कि बॉटम से स्टार्ट किया जाए तो नंबर 10 की पोजिशन पर आती है मुंबाई इंडियों के टीम, MI की टीम ने टोटल 9 मुकाबले खेले हैं जिसमें से एक मुकाबले में जीत और 8 मुकाबलों में हार के साथ ही MI के टीम के दो पॉइंट सा और इनका नेटरन रेट है माइनस 0.836 का जिसका मतलब है कि मुंबाई इंडियांस के टीम IPL के प्ले आप से बाहर हो चुकी ह इनसे उपर पॉइंट स्टेबल में नंबर 9 की पोजिशन पर आज का मुकाबला हारने के बावजूद चेने सुपर किंग्स की टीम बनी हुई है जहांपर CSK की टीम ने टोटल 10 मुकाबले खेले हैं तीन मुकाबलों में जीतर 7 मुकाबलों में हार के साथ ही CSK की टीम के 6 इनका net run rate है माइनस 0.4 का अब अगर चेने सुपर किंग्स की टीम को प्ले आफ में जाना है तो अपने बचे हुए चारू के चारू मैचे जीतने के साथ ही इनको बाग की सारी equations पे भी बहुत जादा dependent रहना पड़ेगा और आप लोग मान सकते हो कि हो almost CSK की टीम यह प्ले से बाहर ही है इनसे उपर पॉइंट्स टेबल में नंबर आट की पोजिशन पर आती है कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम के टीम ने दस मुकाबले खेले हैं चार मुकाबलू में जीत और 6 मुकाबलू में हार के साथ ही इस टीम के आट पॉइंट्स है और इनका net run rate है प् प्लस 0.587 का इनसे उपर प्उइंट्स टेबल में नंबर 6 की पोजिशन पर आज के मुकाबले के बाद Penjazab Kings की टीम ा चुकी है पन्जाब की टीमने 10 मुकाबले खेले हैं जिसमें से 5 मुकाबलू में जीत और 5 हार के साथ ही इनके 10 पॉइंट्स है और इस टीम का net run rate है 0.471 का जिसका मतलब है guys अगर finally हम बात करें इस पूरी points table में top 4 की positions की तो number 4 पर आद RCB की team आ चुकी है पहले number 6 पर थे दो positions की चलंग लगा कर अब RCB की team number 4 पर आ चुकी है 11 मुकाबलू में 6 जीत और 5 चार के साथ RCB की team के total 12 points हो चुके हैं और इनका net worth rate minus 0.5 का है जिसका मतलब है guys अगर हम finally table toppers की बात करें तो यहां पर आती है गुजरा Titans इन्होंने 10 मुकाबले खेले हैं 8 मुकाबलू में जीत और 2 मुकाबलू में हार के साथ ही GT की team के 16 points है और इनका net worth rate है plus 0.158 का और almost यह playoff के लिए qualify कर चुके हैं बहुत ही कम chances से कम equation है जिसके दम पर यह IPL से भाहर हो सकते हैं आज हमें मुकाबला देखने को मिलने वाला है IPL में DC और SRH के बीच में DC के लिए do और die मुकाबला है अगर यहां नहीं जीते तो फिर सारे matches जीतने पड़ेंगे SRH अगर आज का मुकाबला जीती है तो फिर यह team RCB और RR दोनों को हटाकर नंबर 3 की position पर आजाएगी comment करके आप लोग बताइए आपके हिसाब से कौन सी चार टी में जाएंगी playoff में इसके साथ ही वीडियो को like करके channel को जरूर कीजिए subscribe तो मैं बस्ता हूँ आप लोग उसे इपनी इगली वीडियो में तब तक के लिए bye bye